यह सब में एमपेडी का स्प्रेय है एक पुम्प में 20 में डालके इसके अंदर दो बार स्प्रेय किया हुआ है इसके कारण आप देख सकते हो इसमें एक सरीखे दाने आये है एसा नहीं है कि किसी में कोई-कोई छोटा है और कोई बड़ा है एक सरीखास दिक रहा है अरे पूरा छोड़ भी रूस्ट पूस्ट है इसमें कोई रोग नहीं है यह पूरे का पूरा एरिया है जिसमें एमपीडी का यूज करके यह पूरी फसल तयार की गई है यह सब डांगर की खेती है राइस की खेती है इस तरह से है पूरा आप भी अपने खेत में यूज कर सकते हो एमपीडी का एमपीडी का यूज करने से बहुत फाइदा है सब को करना चाहिए और आपको अगर यह प्लोट डिखना है तो आजाओ मेरे यहां पे मेरा गाम है उत्राज तैसिल अंकलेश्वर और दिस्तिक है बरुच्च्च्च् Okay, thank you.